Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम Readymade Style Kurti की Cutting और stitching करेंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और ये हमने वाइट लेस ली है, तो इसी लेस से हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है, फोर लेयर्स है और ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने नाइनटीन इंच की ली है और कुर्ती की जो लेंथ है वो हमने फोर्टी फाइव इंच की ली है। अब यहाँ पे हम कलियाँ कट करेंगे ऊपर से नीचे तक, तीन फ्रंट के लिए और तीन बैक के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम शोल्डर जितना लेते हैं उसका भी हाफ़ करना है। तो शोल्डर मैं सेवन इंच लेती हूँ तो उसका हाफ़ करना है तो वो आ जाता है three point five inch plus उसमें हाफ़ इंच का हम मार्जिन लेंगे stitching के लिए। तो यहाँ पर फोर इंच पर मैं निशान लगा लूँगी। तो यहाँ से हम फोर इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ हम सेवनटीन इंच पे निशान लगाएंगे। तो सेवनटीन इंच तक ये स्ट्रेट रहेगी। उसके बाद हम इसको यहाँ पर स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे। उसके बाद बॉटम में हमें जितना भी ये फैब्रिक है उसका हमें सेंटर ले लेना है। तो ये नाइनटीन इंच का है तो इसका सेंटर हो जाएगा नाइन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर नाइन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे। अभी इसको हम यहाँ पर तिरछा जोड़ देंगे। अभी हम इसकी Cutting कर लेंगे यहाँ से। तो हमने Cutting कर ली है। अभी इसको उठाकर हम इस तरफ कर लेंगे। तो ये जो सीधी साइड है ये हमें तिरछी वाली साइड से मिलानी है। तो इस तरह से हम इसको उठाकर रखेंगे। यहाँ पर हम हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे इसको, क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। इस तरह से हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे। उसके बाद हम मार्किंग करेंगे तो ये हिलेगा नहीं। अब यहाँ से हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच। अब यहीं से हम आर्महोल लेंगे तो आर्महोल भी मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच।
अभी शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी वन इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। तो यहाँ पर हम टेन इंच पर निशान लगा लेंगे। अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी इसको हमें नीचे की तरफ तिरछा जोड़ देना है ए लाइन शेप में। और यहाँ बॉटम में हम तीन इंच ऊपर तक मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से हमें इसको राउंड शेप दे देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल ड्रॉ करना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अब यहाँ पर हम नेक की मार्किंग नहीं करेंगे तो अभी हम cutting करेंगे। सबसे पहले हम बैक आर्मोल से कट करेंगे। तो हमने इसकी cutting कर ली है। अब यहाँ पर हम पिंस हटा देंगे। तो ये हमारी चार कलियाँ हैं, दो फ्रंट साइड की और दो बैक साइड की, और ये दो सेंटर की कलियाँ हैं, एक फ्रंट साइड में लगेगी और एक बैक साइड में लगेगी। तो इसमें से एक कली को हम साइड में रख लेंगे और इन चार कलियों में से दो कलियाँ हम साइड में रखेंगे। तो ये तीन कलियाँ अभी हम अटैच करेंगे, दो साइड की और एक सेंटर की। तो इस तरह से इसको अरेंज करते हुए रखना है। अभी हम इन कलियों को अटैच करेंगे तो इसे हमें इसके ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच करना है और उसके बाद सीधी साइड में पलट देना है। और इसी तरह से दूसरी कली को भी हमें स्टिच करना है। इसी तरह से हम तीन कलियाँ फ्रंट के लिए और तीन कलियाँ बैक के लिए अटैच करेंगे। तो देखिए हमने तीन कलियाँ फ्रंट के लिए अटैच कर ली है और ये तीन कलियाँ हमने बैक पार्ट के लिए अटैच कर ली है। अभी स्लीव्स की cutting करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने टेन इंच के लिए, जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है सिक्सटीन इंच। अब यहाँ पर हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे।
अभी यहाँ पर हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की Cutting कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है हाफ इंच अंदर से और इसकी Cutting करनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। अभी हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले हम इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट आर्म होल की Cutting कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्म होल की Cutting कर ली है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 2.5 इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ 5 इंच फ्रंट के लिए। और उसके बाद यहाँ पर भी हम 2.5 इंच ले लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हम नेक की Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक की Cutting की है। अभी हम इसको ओपन करके रखेंगे। अभी फ्रंट पार्ट के सेंटर में हमें ये लेस लगानी है। तो सबसे पहले सेंटर में मार्क करेंगे। अब यहाँ से हम 10 इंच पे मार्क करेंगे। 10 इंच तक हम लेस लगाएंगे। तो इस तरह से लेस को हमें रखना है यहाँ पर और यहाँ पर हमें इस तरह से वी बनाना है। देखिए इस तरह से वी बनाते हुए हम इसको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने लेस को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी ये जो सिलाई है जो हमने लगाई है कलियों को अटैच करने के टाइम पे, तो इसी के ऊपर भी हम एक लेस लगा लेंगे। तो इस तरह से हम लेस को इसके ऊपर रखेंगे और पूरा नीचे तक हमें ये लेस स्टिच करनी है और दूसरे साइड में भी हमें ये लेस स्टिच कर लेनी है। तो इस तरह से हमने दोनों साइड में लेस को स्टिच कर लिया है। अभी हम फ्रंट का नेक रेडी करेंगे। तो नेक के लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप कट की है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे।
और इस स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट का नेक रेडी कर लिया है। अभी हमने बैक का पार्ट लिया है, तो अभी हम बैक नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 2.5 इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ 4 इंच। उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे और नेक की कटिंग कर लेंगे। तो हमने नेक की कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करके रखेंगे। तो बैक नेक बनाने के लिए हमने तिरछी पट्टी ली है। इस पट्टी को हम इसके ऊपर रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। उसके बाद इस पट्टी को हम अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे और बैक का नेक रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव्स के बॉटम को हमें इस तरह से डबल फोल्ड करना है। तो स्लीव्स के बॉटम को हमने डबल फोल्ड कर लिया है। अभी लेस लेनी है हमें और लेस को हमें यहाँ पर स्लीव्स के बॉटम पे स्टिच करना है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स पे लेस को स्टिच कर लिया है दोनों साइड की स्लीव्स पे। तो अभी शोल्डर्स अटैच करने के बाद हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम दूसरा स्लीव्स भी स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों साइड में स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।